आज मैं आपके साथ एक फार्मा कंपनी का stock chart एनालाइज करने वाला हूं, तो पूरा वीडियो देखिए ताकि ठीक तरीके से एनालिसिस समझ में आ जाए, किस तरीके से प्राइस रिएक्ट कर रहा है और आगे जाते हुए प्राइस का एक्शन किस तरीके से और किस डायरेक्शन में मुड़ सकता है, ये सारी जानकारी आपको ये पूरा वीडियो देखने से मिल जाएगी। मेरा नाम है Mandar Jamsandekar और आपका स्वागत है इस यूट्यूब सेशन में। मेरे पीछे आपको ajantapharma का चार्ट दिख जाएगा। ये फिलहाल डेली चार्ट है, मंथली कर देता हूं तो मंथली से स्टार्ट करते हैं। अब ये देखिए मंथली चार्ट आपको, अ, फिलहाल स्क्रीन पे 2006 से लेके अब तक का चार्ट स्क्रीन पे दिख जाएगा। अब ये चार्ट देखने पे इमीडिएट एक चीज जो आपको नोटिस होगी, अ, वो है कि 2010-11 से एक बढ़िया सा मूव देखने को मिला। तो सारे फार्मा कंपनीज में इस तरीके का एक अप मूव देखने को मिला, जिस केस में, अ, स्टॉक 20 रुपए से, अब ये स्टॉक 20 रुपए से ऊपर में 2000 रुपए तक चला। तो इसी तरीके के आपको रिटर्न्स मिलेंगे 2010 टू 2015, 16, 17 वाला जो ये पाँच छह साल, सात, पाँच छह सात साल का जो पीरियड है, फार्मा कंपनीज का ये पीरियड था, एकदम गोल्डन पीरियड फार्मा कंपनीज के लिए। Amazing kind of returns generate हुए हैं इस दौरान। तो ये एक अपमूव बनी। अब इस अपमूव के बाद आपको एक चीज और नोटिस जो होगी वो है इमीडिएट जो मूव बनी वो यहां तक बनी 2015 तक, 1600-1700 रुपए तक। फिर उसके बाद एक छोटा सा करेक्शन हुआ, उसके बाद फिर से स्टॉक ने एक नया टॉप बनाया, एक ऑल टाइम हाई किया 2017, 16, 17 में। उसके बाद ये करेक्शन, ठीक है, और कोविड के बाद एक फिर से एक अपट्रेंड, और ये अपट्रेंड जो बना वो फिर से स्टॉक को एक नए टॉप तक ले आया, यानी ऑल टाइम हाई किया है यहाँ पे। आपने अगर मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, नीचे मेरा नंबर दिया है, इस नंबर पे आपका इंटरेस्ट मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, मेरी टीम आपके कांटेक्ट में आ जाएगी, आपको तुरंत एनरोल करा लेगी, आपका हाथ पकड़ेंगे, आगे लेके जाएंगे। ये इस तरीके का जो फॉर्मेशन है ये तो बुलिश फॉर्मेशन है, no doubt about it. Higher top higher bottom करते हुए स्टॉक ऊपर जा रहा है, तो ये पॉजिटिव बात है, नो डाउट अबाउट इट। लेकिन इसमें एक और चीज आपको जो नोटिस होगी वो है जब ये टॉप देखते हैं और ये टॉप देखते हैं और ये वाला भी टॉप देखते हैं, तो ये सारे जो टॉप्स हैं बहुत नजदीक नजदीक हैं, और नजदीक नजदीक होने के बाद क्या हो रहा है कि टॉप तो कर रहा है स्टॉक, लेकिन वहां पे टिक नहीं पा रहा है, वहां से इमीडिएट सेलिंग आ जाता है। क्वाइट पॉसिबल है, क्योंकि अगर आप पिछले 12 साल का पीरियड देखो तो 20 रुपए का स्टॉक 2400 रुपया हो जाता है, 2400। जस्ट इमेजिन क्या काइंड परसेंटेज में क्या रिटर्न हो जनरेट करता है। तो इसलिए अब ये लेवल्स पे इसको थोड़ा सा टिकना ये फिर क्या होता है कि डिफिकल्ट हो जाता है, सस्टेन करना वो लेवल पे प्राइस ने वो डिफिकल्ट हो जाता है, और वही हम यहाँ पे भी ऑब्जर्व कर रहे हैं। और क्या होता है कि एक छोटा सा भी इस तरीके के अपमूव के बाद एक छोटा सा भी एक निगेटिव न्यूज आ जाता है, निगेटिव डेवलपमेंट आ जाता है, कोई क्वार्टरली अर्निंग्स अगर स्टॉक फेल कर जाता है, एक्सपेक्टेशंस मैचअप नहीं कर पाता है, तो उस केस में जो बिकवाली आती है, प्रॉफिट बुकिंग जो होता है वो इमीडिएट होता है और बहुत शार्प होता है। और उसी तरीके का एक प्राइस का ट्रेंड इस स्टॉक में भी हमको देखने को मिल रहा है। अब ये हो गया, अ, मंथली चार्ट। अब देखते हैं इसका डेली चार्ट। इसको मैं अब डेली कर देता हूं, ये देखिए अब ये डेली कर दिया। अब डेली में शॉर्ट टर्म वाला चार्ट देखेंगे, यानी पिछले एक छह, छह महीने का चार्ट देखेंगे। ये देखिए अब ये चार्ट अगर आप देखो, ये पिछले छह सात महीनों का चार्ट यहाँ पे दिख रहा है मेरे ऊपर से, यहाँ से, सो नवंबर से लेके अब तक का ये चार्ट है। अब यहाँ पे आपको एक चीज दिखेगी कि, अ, यहाँ से यानी जैन में, जैन के बाद, जैन और फेब में एक, अ, डाउन ट्रेंड देखने को मिला। सो ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री फिफ्टी का लेवल से स्टॉक नीचे में, अ, अ, पंद्रह, सोलह सौ पचास की लेवल तक नीचे आ गया। और यहाँ पे फिर एक कंसोलिडेशन भी बना, यानी ऊपर जाने की कोशिश की स्टॉक ने, लेकिन जा नहीं पाया, फिजल आउट हो गया ट्रेड और फिर से नीचे आ गया। यानी आप अगर ये ओवरऑल, अ, पिछले दो महीनों का अगर पीरियड देखो तो प्राइस कंटिन्यूअसली सपोर्ट लेवल्स की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, ये हमें यहाँ पे दिख रहा है। अब हम क्या करते हैं तो यहाँ पे एक्चुअल में लेवल्स प्लॉट कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको एक चीज जो दिखेगी कि ये है एक नैरोइंग काइंड ऑफ कंसोलिडेशन। तो ये देखिए ये एक सपोर्ट लेवल बन गया, यहाँ पे मैं ये हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर देता हूँ, ये एक सपोर्ट लेवल बन गया। इसके नीचे भी एक लेवल है, वन ऑफ लेवल है, लेकिन वो मायने भी रखेगा, नो डाउट अबाउट इट। ये देखिए ये वाला लेवल, तो ये सपोर्ट कहाँ पे बनता है, तो ये सपोर्ट बनेगा, अ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सपोर्ट लेवल्स, सपोर्ट एट 1696 और 1631, ये 1631 यहाँ पे लो बना हुआ है। ये देखिए इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ, यानी आपको क्लियरली दिख जाएगा। तो ये यहाँ पे सपोर्ट लेवल बनता है 1696 और 1631 का। अब ये सपोर्ट लेवल वॉच करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिलहाल स्टॉक में वीकनेस दिख रहा है, स्टॉक कंटिन्यूसली सपोर्ट की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। तो ऐसा हो सकता है कि आगे जाते हुए अगर ये सपोर्ट ब्रेक हो जाता है, यानी यहाँ पे एक नीचे की तरफ अगर इस तरीके का एक ब्रेकआउट बन जाता है, एक सेलिंग वाली कैंडल यहाँ पे बन जाती है, और नीचे की तरफ अगर ब्रेकआउट बनता है, वैलिड ब्रेकआउट हो जाता है, तो उस केस में हमें और नीचे के प्राइसेस इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। और इसलिए ये जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट पे ध्यान देना, क्लोजली इस सपोर्ट लेवल को वॉच करना बहुत ज़रूरी है। 1696 और 1631 ये लेवल है कि जो आपने ट्रैक करनी है। ऐसा मान लेते कि चलो आगे जाते हुए अगर समझ लो ये लेवल ब्रेक हो जाता है, तो ब्रेक हो जाता है तो उस केस में क्या हो सकता है। अब ये अगर नीचे की तरफ ब्रेक हो जाता है, यानी जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया कि ये इस तरीके से कुछ तो ऐसा इस तरीके से कैंडल यहाँ पे बन जाती है, एक ब्रेकआउट नीचे की तरफ का एक ब्रेकआउट यहाँ पे बन जाता है, तो उस केस में नीचे के टारगेट्स यानी कहाँ तक ये स्टॉक नीचे गिर सकता है, तो इसके लिए हम ये प्राइस लाइन टूल यूज करेंगे। ये पोल आइडेंटिफाई कर लेंगे यहाँ से, ये देखिए ये 600 के आसपास वाला पोल बनता है और ये पोल इसी हाई से हम डिडक्ट भी कर देंगे। तो 608 यानी इसका मतलब है ये स्टॉक तेरह सौ रुपये तक एग्जैक्ट लेवल कहाँ पे बनेगी, तो अराउंड तेरह थर्टीन हंड्रेड टू ट्वेल्व सेवेंटी इस तरीके के लेवल्स को नीचे में ये अचीव कर सकता है, नीचे तक ये गिर सकता है। इसलिए हमने कॉशियस रहना बहुत ज़रूरी है। आपके अगर होल्डिंग में ये स्टॉक हो तो ये लेवल आपने बहुत क्लोजली वॉच करना ज़रूरी है। अगर आपके होल्डिंग में नहीं है स्टॉक, आप इंट्राडे में इंटरेस्ट रखते हो तो भी ये स्टॉक आपके इंटरेस्ट का होना चाहिए। हर जब कब ये इंट्राडे चार्ट पे एक सेल सिग्नल करता है तब वो सेल आपने उसको यूज करना है एक शॉर्ट ट्रेड बनाने के लिए। तो इस तरीके का एक ट्रेड इसमें बनेगा, लेकिन ये ब्रेकआउट बनने के बाद। तो ये लेवल जरूर वॉच कीजिए 1696 और 1631 का, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके बाद बड़ा ये वैसा देखा जाए तो एक बीस टक्के का तो करेक्शन है ही, twenty percent, fifteen to twenty percent का करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। तो ये लेवल क्लोजली वॉच कीजिए। यह है आज का स्टॉक आपके लिए AJANTAPHARMA, जिस पे आपने ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। ये वीडियो आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चले, उनके पोर्टफोलियो में अगर ये स्टॉक हो तो ये वो भी ये लेवल मॉनिटर कर सकते हैं। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद। आपका Mandar Jamsandekar.